नमस्कार, आज हम बच्चों की हाइट बढ़ाने वाले आसन करेंगे, उस पर चर्चा करेंगे। आजकल अधिकतर माता-पिता अपने बच्चों की हाइट को लेकर चिंतित हैं और उनका चिंतित होना भी लाजमी है, क्योंकि एक लंबा कद हमारी पर्सनैलिटी के साथ-साथ हमारे कॉन्फिडेंस को भी बढ़ाता है। हाइट कितनी हो ये 60 से 80% हमारे जीन्स डिसाइड करते हैं। अर्थात यदि माता-पिता की हाइट कम है तो अधिकतर संभावनाएं हैं बच्चों की हाइट माता-पिता के बराबर या कुछ ज़्यादा हो सकती है। अब लड़कियों की हाइट 18 साल तक और लड़कों की हाइट 20-21 साल तक बढ़ती है। इसके अलावा 12 से 14 साल के बीच में सबसे ज़्यादा हाइट बढ़ती है, क्योंकि इस समय हमारी हड्डियों की ग्रोथ होती है, सबसे ज़्यादा ग्रोथ होती है। और इसके अलावा खान-पान का भी विशेष ध्यान रखें। सुबह के समय बच्चों को दही ज़रूर दें और स्प्राउट्स जिसमें अंकुरित चना और दालें हो सकती हैं, दूध पर्याप्त मात्रा में दें। इसके अलावा जो है खान-पान में vitamin C, vitamin D. Vitamin C का सबसे अच्छा सोर्स जो है नींबू और आंवला होता है, जबकि विटामिन डी निकलते हुए सूर्य के सामने यदि आधा घंटा के लिए बैठ जाते हैं तो पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी मिल जाता है। इसके अलावा हमारी थायराइड ग्लैंड, पैराथायराइड ग्लैंड और पिट्यूटरी ग्लैंड्स, इनका भी हाइट बढ़ाने में बहुत बड़ा रोल है। आज हम जो आसन और प्राणायाम करने वाले हैं उनके माध्यम से निश्चित तौर पर हमारी थायराइड, पैराथायराइड और पिट्यूटरी ग्लैंड जो है सक्रिय हो जाती है, स्वस्थ हो जाती है और ज़्यादा मात्रा में हार्मोन्स का सिक्रेशन करती है, जिससे बच्चों की हाइट बढ़ती है। तो आइए करते हैं बच्चों की हाइट बढ़ाने वाले आसन। खड़े हो जाएंगे। सबसे पहले करेंगे ताड़ासन। ताड़ासन के लिए क्या करना है, दोनों पैरों के बीच में 2 इंच का फासला रखें, कमर गर्दन सीधी हो जाएगी। हाथों को आगे लेकर के आएँ, इंटरलॉक करें। ये श्वास भरते हुए ऊपर उठ जाएंगे, एडियो को ऊपर उठा दें, पंजे ज़मीन पर रहेंगे। नज़र एक किसी सामने किसी एक बिंदु पर पूरा ऊपर खींच दें। आप देख रहे हैं मैंने हाथों को ऊपर खींचा हुआ है, पंजे ज़मीन पर, एडिया उठी हुई, और धीरे धीरे वापस श्वास खाली करते हुए वापस। एक बार फिर से श्वास भरते हुए जाएंगे, पूरा ऊपर, हाथों को ऊपर खींचें, पैरों के बीच में 2 इंच का फासला, पूरा ऊपर खींचे, नजरें किसी सामने एक बिंदु पर, और थोड़ी देर रुकें, लगभग 10 से 30 सेकंड का समय सटे करें, या इसे ज़्यादा भी कर सकते हैं, रुक जाए। ऐसा आप 3 से 5 बार 7 बार कर सकते हैं। इससे क्या होता है, हमारे शरीर का जो टेढ़ापन है वो सीधा हो जाता है, स्थायित्व आता है। जैसे एक ताड़ का पेड़ होता है, ताड़ के पेड़ की तरह जो है हमारी लंबाई बढ़ने में कारगर साबित हुआ है। उसके बाद करेंगे पाद हस्तासन। पाद का मतलब पैर, हस्त का मतलब हाथ, अर्थात इस आसन में हाथ और पैर हमारे एक सीध में आ जाते हैं। ऐसे ही पैरों के बीच में 2 इंच का फासला रखें, हाथों को छाती के बराबर खोलते हुए श्वास भरते हुए पीछे की ओर जाएं, जितना हो सके धीरे धीरे पीछे झुकें और अब श्वास खाली करते हुए कमर को सीधा रखते हुए आगे की ओर आएंगे। धीरे धीरे आगे झुकें। हो सकता है आप शुरू में इतना ही झुक पाएँ, फिर धीरे धीरे इतना इतना ऐसे जो है पहले हथेलियाँ ज़मीन पर लगाएं, ऐसे प्रयास करें। और धीरे धीरे जब आपका अभ्यास हो जाता है तो हाथों को पैरों के बराबर ले आएँ। ये हमारी हाथ और पैरों की बीस की बीस उंगलियां एक सीध में आ जाएंगी और धीरे धीरे नीचे झुकेंगे, माथा हमारा पैरों से लग जाएगा। श्वास खाली किए हुए हैं, पूरा पीछे लगाएं। थोड़ी देर रुकने के बाद धीरे धीरे कमर को सीधी करते हुए और ये वापस। ये हमारी एक आवर्ती पूर्ण हुई। फिर एक बार दोबारा से करेंगे। श्वास भरते हुए पीछे जाएं, धीरे धीरे जितना उसके पीछे लेके जाएं, पैर सीधे रहेंगे और श्वास खाली करते हुए आगे। आगे झुकने वाले आसन हमेशा श्वास खाली करते हुए करते हैं। और ये धीरे धीरे हाथों को पैरों के बराबर और पीछे लगाते वापस। ऐसा आप जो है 10 से 30 सेकंड या ज़्यादा भी रुक सकते हैं। ऐसे 3 से 5 बार इस आवर्ती को करें। और आइए अब करते हैं बैठ कर किए जाने वाले आसन। अब करेंगे पश्चिमोत्तानासन। ऐसे दंडासन में बैठ जाएं और श्वास भरते हुए पीछे जाएंगे, फिर श्वास खाली करके आगे। ऐसे पैरों के अंगूठे पकड़ लें, कोहनियाँ ज़मीन से लग जाएगी, माथा हमारा पैरों से लग जाएगा। हो सकता है शुरुआत में आपका माथा जो है पैरों से न लगे, जितना हो सके उतना करना है, जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, अपने शरीर की क्षमता के अनुसार ही करें। धीरे धीरे हमारा अभ्यास हो जाता है। श्वास भर के पीछे जाएं और श्वास खाली करके पूरा श्वास खाली कर दे। थोड़ी देर रुकने के बाद वापस। ऐसा आप 10 से 30 सेकंड या और ज़्यादा रुक सकते हैं। आइए एक बार फिर से करते हैं। श्वास भरते हुए पीछे जाएं और श्वास खाली करते हुए आगे। ऐसा आप जो है 3 से 5 बार कर सकते हैं। आप देख रहे हैं जब हम झुकते हैं तो हमारी स्पाइन पर असर पड़ता है, रीढ़ की हड्डी पर असर पड़ता है और जिससे हमारी रीढ़ की हड्डी लचीली हो जाती है और फ्लेक्सिबल हो जाती है, हमारी मांसपेशियां जो है नरम हो जाती है, जिससे हमारी हाइट बढ़ने में मदद मिलती है। तो आइए अब करते हैं सर्वांगासन। सर्वांगासन के लिए कमर के बल लेट जाएं, दोनों पैरों को मिला लें, कमर को हाथों का सहारा देते हुए पैरों को 90 डिग्री पे उठा देंगे। थोड़ी देर के लिए रुकना है। पैरों को पहले 30 डिग्री लेके आएँ, फिर 60 डिग्री, फिर ऊपर 90 डिग्री।
धीरे धीरे वापस, धीरे धीरे जाएं और धीरे धीरे ही वापस आएं। ऐसे आप जो है तीन से पाँच बार कर सकते हैं सर्वांगासन। और ये क्या है, इससे हमारी जो थायराइड ग्लैंड्स होती है उस पर असर पड़ता है। और मैंने बताया कि थायराइड ग्लैंड का जो है हमारी हाइट बढ़ाने में बहुत बड़ा रोल है। ऐसे आप तीन से पाँच बार करें। और अब करेंगे हलासन। हलासन के लिए क्या करना है, पैरों को पीछे की ओर लेके जाएंगे धीरे धीरे, ये पूरा श्वास खाली करके पीछे लेके जाएं, ज़मीन पे टिका दें, हाथ हमारे पीछे की ओर। थोड़ी देर रुकने के बाद और धीरे धीरे वापस लेके आएं, ये वापस एक बार फिर से श्वास भरते हुए जाएंगे और धीरे धीरे श्वासों को सामान्य छोड़ सकते हैं। ये पैर सीधे रहेंगे, हाथ हमारे पीछे की ओर खुले हुए, पैर आगे की ओर। थोड़ी देर रुकें, दस से तीस सेकंड या और ज़्यादा भी रुक सकते हैं। और धीरे धीरे वापस आएंगे। एकदम से ना आए, उससे झटका लग सकता है कमर में। आराम से आए, आराम से जाएं। ये था हमारा हलासन। उसके बाद थोड़ी देर के लिए रुक जाएं, शवासन में लेट जाएं। और अब करेंगे चक्रासन। चक्रासन के लिए पैरों को नितंबों के साथ, एड़ियाँ हमारी नितंबों के साथ मिल जाएंगी। हाथों को पीछे की ओर, कंधों की ओर लेके आएं। श्वास भरते हुए धीरे धीरे ऊपर उठा देंगे, कमर हमारी बीच में से ऊपर उठ जाएगी। श्वास को सामान्य भी रख सकते हैं और धीरे धीरे वापस फिर से शवासन में आ जाएं। और अब थोड़ी देर रुकने के बाद, आराम करने के बाद बाईं करवट से बाएं हाथ का सहारा लेते हुए बैठ जाएं।
जब भी आप बैठे तो बाईं करवट से बाएं हाथ का सहारा लेते हुए बैठें, अन्यथा कमर में दर्द रहने लग जाएगा। आज हमने जो बच्चों की हाइट बढ़ाने वाले आसन किए हैं, इनके साथ साथ Sirsasana और Surya Namaskar भी जरूर करें। Surya Namaskar इन आसनों से पहले करते हैं तो उससे हमारा शरीर वार्म अप हो जाता है और Surya Namaskar से भी अपने आप में बच्चों की हाइट बढ़ती है। Sirsasana का भी बहुत अधिक लाभ है। Sirsasana और Surya Namaskar इन दोनों की वीडियो मैं पहले चैनल पर डाल चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आपसे एक निवेदन है, मेरे यूट्यूब चैनल drsureshyoga को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। और हाँ, कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपके कमेंट्स जो है मेरा हौसला बढ़ाते हैं, मुझे और अधिक जो है मेहनत करने की प्रेरणा देते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर कभी। नमस्कार।